हेलो फ्रेंड मैं हूं बीके बर्मा फार्मासिस्ट एंड मेडसीन काउंसलर आज हम बात करेंगे जो आई फुलू होता है यानि जो कंजक्टिव आइटिस होता है रेडनेस आफाई यानि जो आँखों का आना आँख में जो इसमें बहुत तेजी से वाइरल इंफेक्शन चल के दिन बात करते हैं हमारे चैनल पे नए तो हमारे चैनल को प्रुपड़र गएगा और हम कर दीजियेगा हम करते हैं कि किस यानि से नाम 才 reinvent आई-फ्लो जो है आप लोग को हो रहा है तो सबसे पहले अगर इन्फेक्सन है कम मनलब बहुत माईनूर पार्टिकल में जो है आई में इन्फेक्सन है तो सबसे पहले ड्राप आता है सिप्ल yang यानि सिप्रो D, यह होता है थोड़ा बहुत हलका redness हो, soiling हो तो उसमें यूज कराया जाता है, और आगे next drop की बात करते हैं, तो महा फ्लाक्स ड्राप आता है, जो moxiflaxasin drop होता है, यानि moxiflaxasin महा फ्लाक्स में जो composition की बात किया जाए, तो moxiflaxasin होता है, फिर आता है moxiflaxasin and dexamethasone, प्लाक्स केटी के नाम से आता है, इसमें composition moxiflaxasin की टो रोल एक होता है, और उसके बात फिर बात करते हैं, गैटी लाक्स ड्राप आता है, जिसमें गैटी फ्लाक्स सीन होता है, यह मलब एनी टाइप साफ आई ड्राप जो हैं, कई प्रकार के आते हैं, जो मलब आई फुलू में सारे जो ड्राप हैं वो best हैं, कोई भी ड्राप आप लोग को अगर मिले, तो market में purchase करके आप लोग आ आई जो आँख का infection है, यानी जो conjunctivitis है, या फिर जो आई फिलू है, वो पूरी तरीके से recover हो जाएगा, तो ऐसी वीडियो जानकारी के लिए हमारे चैनल को subscribe करें और like करें, लेकिन अगर कोई भी ड्राप या कोई भी दवा लेते हैं, तो without doctor prescription पे ना लें, जब भी आप ल दो आशिक है, या विएएगागे लेगा like करें, और भी दो करें भी जाहाँ कोईश डिलू ऑना बलेता र één जानकारी के लिएगागा लेंगाले के लिएभागे लेगे ले हाँख मुला जासने लेगा स्टेशने के लेगी देद्वेग लेग जाँने के लिएगाः है, य